Hi friends, Sakshi Creation में आप सबका स्वागत है। शर्ट का कॉलर कैसे बनाते हैं आज हम सीखेंगे। पंद्रह इंच कॉलर की लंबाई बनाएँगे तो पंद्रह इंच हमारा कॉलर, इसमें हम दो इंच प्लस करेंगे। तो ये दो इंच प्लस किए तो ये हो जाएगा सत्रह इंच। और सत्रह को जो है हम दो से दो से डिवाइड करेंगे टू से तो हो जाता है साढ़े आठ इंच। अब आप ये सोच रहे हैं कि इसमें दो इंच क्या प्लस किए तो इसमें जो बैंड आता है, कॉलर का बैंड पट्टी आता है, वो एक इंच एक्स्ट्रा होता है, इसीलिए हमने दो इंच इसमें प्लस किया है, उसको हाफ़ करेंगे तो एक इंच हो जाएगा। तो अभी हमें फ्रेंड्स क्या करना है, हमें पहले एक ऐसे सीधा निशान लगाना है। इस तरीके से एक बराबर सीधा निशान ऐसे लगा के लेना है। ये सीधा निशान हम लगा लिए। अब हमें फ्रेंड्स क्या करना है, हमें इस तरफ जो है ना ऐसे डेढ़ इंच पे एक निशान मारना है। इधर ऐसा डेढ़ इंच पे निशान मारना है, बराबर डेढ़ इंच पे मारना है ऐसा। इधर डेढ़ इंच पे मार लिए और यहाँ पे हम क्या करेंगे, साढ़े आठ पे निशान लगाएंगे। ये साढ़े आठ पे निशान लगा लिया ऐसा, ये हो गया। अब फ्रेंड्स हम इधर क्या करेंगे, एक इंच पे निशान लगाएंगे। ये अब हमारा इधर डेढ़ इंच पे निशान लगा लिया हमने, यहाँ पे एक इंच पे लगा लिया। फ्रेंड्स हमें इस तरीके से स्केल रखना है, रख के और यहाँ से ऐसा मार्किंग कर लेना। ये ये हमारा मार्किंग हो गया, ये हो गया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक ऐसा सीधा निशान मारेंगे, ये ऐसा मार लिए। अब हमें फ्रेंड्स क्या करना है, हमें इधर जो है ना तीन, तीन सूत ऊपर करना है। आप लोग बराबर ध्यान से देखिए तो समझ में आएगा। तीन सूत इधर ऊपर किए और इधर हम दो सूत ऊपर करेंगे, पाव इंच यहाँ ऐसे ऊपर करते हैं, ये ऐसा ऊपर कर लिए। अब फ्रेंड्स हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें यहाँ से ऐसे इंची टेप रखना है और डेढ़ इंच यहाँ पे एक निशान मारना है ऐसा, ये मारे। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, ये स्केल को ऐसे लिए हम यहाँ रख दिए और इसको यहाँ ऐसे मिला दिए, ऐसे मिला दिए और इसको यहाँ से ऐसा निशान लगा दिए, ये लगा दिए। और यहाँ पे स्केल को ऐसा कर लिए, यहाँ इसको हम ऐसा लगा दिए। तो देखो हमारा ऐसा निशान बन गया। अब हमें फ्रेंड्स क्या करना है, हमारा यहाँ कितना हो रहा है, एक इंच एक पॉइंट हो रहा है यहाँ, और यहाँ की हमारी जो लंबाई है एक इंच एक पॉइंट है, इसमें हमें आधा इंच प्लस करना है और आधा इंच प्लस किया तो डेढ़ इंच एक पॉइंट हो जाएगा। ये ऐसा यहाँ किए और हमें अब यहाँ पे एक निशान लगा लेना है। हमें पंद्रह इंच का कॉलर बनाना है तो हमें देखिए हमारा पंद्रह इंच कहाँ जाता है, यहाँ आता है, ये आ गया, ऐसा आ गया। अब हम इसमें फ्रेंड्स क्या करेंगे, अगर हमें दो इंच का कॉलर की चौड़ाई बनाना है तो दो इंच प्लस उसमें तीन सौ दबाव देना है, तो हम ढाई इंच पे यहाँ से निशान लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से ये निशान लगा लिए। अब ये स्केल हम ऐसा लेंगे, इसको ऐसा रखेंगे, देखो यहाँ रख दिया और यहाँ इसको ऐसे मिला दिए। आप लोग बराबर ध्यान से देखना, ये अगर वीडियो आप लोग देख लेंगे बराबर से तो आज कॉलर कटिंग आप लोगों के लिए बिल्कुल एकदम चुटकी का काम हो जाएगा, आसान हो जाएगा। ये हो गया, इस तरीके से किए। अब देखिए इसमें हमारा क्या होता है फ्रेंड्स, जैसे हमारा देखिए सीधा यहाँ पे होता है, ऐसा रखे तो यहाँ सीधा होता है ये, इसको ऐसा हम माप सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे साढ़े सात, यहाँ पे भी साढ़े सात ऐसा निशान लगा लिए ये, तो ये तो हमारा हो गया सीधा ऐसा, लेकिन हमको इधर आधा इंच ऐसा इस तरफ आगे बढ़ा लेना है पॉइंट की तरफ, और यहाँ स्केल रखे और यहाँ रखे, इस तरीके से निशान मार दिए। देखिए ये आप लोग देख रहे होंगे किस तरीके से हमने कॉलर का निशान मारा, एकदम इजी स्टेप में अपना ये बन गया। और हमें फ्रेंड्स अब क्या करना है, यहाँ पे इसको थोड़ा सा बैंड की तरफ इसको ऐसा थोड़ा सा ऊपर साइड थोड़ा सा डाउन करना है ऐसा। तो ये स्कोर है, अगर हमें इसमें राउंड बनाना है तो हमें इस तरीके से यहाँ पे ऐसे गोलाई दे देना है। तो आप लोग जैसा देख रहे होंगे इस तरीके देखो हमने शर्ट का कॉलर एकदम इजी स्टेप में बना के बताया आप लोगों को, एकदम इजी, कुछ इसमें भारी काम नहीं है, एकदम ये आसान काम। अब इसको हम काट लेते हैं, देखो काट के दिखाते हैं। ये ये देखो इस तरीके से कटिंग कर लिए। फ्रेंड्स हमें एक चीज़ ध्यान देने वाली बात यह है कि ये बैंड पट्टी और ये कॉलर के एकदम ये बराबर होना चाहिए, इसमें कहीं टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए। तो इसको हम ऐसा कटिंग कर लेते हैं। आपको किसी भी साइज में कटिंग करना हो तो आपको इसी तरीके से कटिंग करना है। देखिए ऐसा किए, यहाँ पे एक निशान मार लिया ऐसा। अब हमारा बैंड पट्टी तो कट गया, अब हमें कॉलर कटिंग करना है। एकदम इजी कॉलर कटिंग करना है, एकदम बिल्कुल आसान। अगर ये वीडियो आप लोग बराबर देख लेंगे तो आप लोग कॉलर काटना बिल्कुल सीख जाएंगे, आपको दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए हमारा कॉलर कटिंग हो गया, ये हमारा कॉलर का सेंटर यहाँ हो गया, और ये हमारा जो है यहाँ पे हमने निशान लगा के रखा है, ये हमारा उसका बैंड हो गया। देखिए ये देखिए इस तरीके से आप लोग जैसा देख रहे होंगे, देखिए ये आप लोग जैसा देख रहे होंगे, हमने शर्ट का कॉलर कटिंग करके दिखाया आप लोगों को। अभी आप लोगों को क्या करना है फ्रेंड्स, ये है, ये शर्ट का है, जेंट्स शर्ट का हमने कॉलर कटिंग करके दिखाया है। अगर आप लोगों को गर्ल्स का बनाना हो, लड़की का बनाना हो, तो उसको क्या करना होता है फ्रेंड्स, उसमें कुछ ऐसा नहीं होता, सब कुछ ऐसे होता है। सिर्फ इसमें होता क्या है फ्रेंड्स कि ये चीज़ थोड़ा पतला हो जाता है। तो पतला जब हो जाता है तो हमें क्या करना है, इधर से ऐसा ऐसा इसको ऐसा निशान मार के ऐसा पतला कर दें। जितना पतला हम यहाँ करेंगे उतना ही पतला हमको इधर से करना है ऐसा। और ये कभी भी ध्यान रखना फ्रेंड्स कि जितना ये अपना बैंड पट्टी होता है उससे इसका यहाँ का आधा इंच गैप ज़्यादा होना चाहिए। एकदम फर्स्ट क्लास कॉलर कटिंग करके दिखाया, ये पंद्रह इंच का कॉलर हमने कटिंग करके दिखाया आप लोगों को। हमारा कॉलर का फर्मा बनकर तैयार हो गया है। अब हमें इस, इसी से पेस्टिंग पे कटिंग करना है, फ्यूजिंग पे जो होता है कैनवस पे, उस पर इसी को रख के कटिंग करना है। हमें कहीं कुछ बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। जब हम इसको कटिंग कर लेंगे और जब इसको बनाएंगे तो हमारा इधर इतना मार्जिन है इसमें, देखिए इस तरीके से जब यहाँ से हम इसे लगाना शुरू करेंगे यहाँ पर ऐसा, तो हमारा इधर मार्जिन भी इसका इधर है, तो इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आज हमने आप लोग कॉलर बना के दिखाया। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और इसी तरीके फिर अगले किसी वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।